जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलू, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली आप सभी के लिए, जितने बच्चे ssc gd का पेपर दे रहे हैं उन सभी के लिए, क्योंकि पिछली बार 2018 वाली जो ssc gd की वैकेंसी थी उसमें बहुत सारे बच्चों ने बहुत बड़ी-बड़ी गलतियां की थी, ताकि मैं चाहता हूं कि इस बार आप ऐसी कोई भी गलती ना करें लाडलो। उन्हीं में से मैं कुछ गलतियां आपके समक्ष रख रहा हूं कि ssc gd 2018 में लाडलो बहुत सारे बच्चे क्या हुआ था कि उनका पेपर, जिन बच्चों का अभी भी कई बच्चे ऐसे हैं जिनका पेपर अच्छा नहीं जा रहा है या उनके पेपर में काफी कम नंबर आ रहे हैं, ये विशेष करके उन सभी विद्यार्थियों के लिए जिनके पेपर में नंबर कम आ रहे हैं, ठीक है। तो 2018 वाले बच्चों जिनके कई बच्चे ऐसे थे जिनके पेपर में बहुत ही कम स्कोर था, यानी बहुत ही कम नंबर थे, लेकिन normalization में क्या हुआ था इन बच्चों के साथ में कि normalization, ये normalization जो शब्द जुड़ता है इससे जिन बच्चों के बहुत कम नंबर थे, उदाहरण के लिए मैं आपको बता दूं दिल्ली में जो अभी तक धरना प्रदर्शन चल रहा है उसमें से कई ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका यह कहना है कि हमारे नंबर ज्यादा थे लेकिन हमसे कम नंबर वाले बच्चे आते थे जीडी में नौकरी कर रहे हैं, बीएसएफ में नौकरी कर रहे हैं, सीआरपीएफ में नौकरी कर रहे हैं या सीआईएसएफ में नौकरी कर रहे हैं, लेकिन हमारा नंबर नहीं आया। ये कई बच्चों के साथ हुआ, जैसे कईयों के मान लो 70 नंबर थे, कईयों के 65 थे या कईयों के 80 नंबर थे, जबकि इनके साथ वाला जिसके 66 थे, यहाँ तक कि जिसके 50 थे, उन विद्यार्थियों के भी इनके नंबर आ गए और ये रह गए हैं जी। लेकिन इनमें से कई ऐसे विद्यार्थी जिनके साथ में धोखा हुआ, तो मैं आपको बता दूं कि वो धोखा क्या है ताकि वो आप ना खाओ। लाडलो साथ ही एक चीज और बता दूं, हाँ हमारी जो अकेडमी है आप सभी जानते हैं कहां पर है, कुचामन सिटी राजस्थान में। कुचामन सिटी राजस्थान में, जहां पर स्पेशली आर्मी और ssc gd के लिए फिजिकल बैच स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप फिजिकल की तैयारी करने के लिए आना चाहते हैं लाडलो तो हमारी अकेडमी है कुचामन सिटी राजस्थान में, 9588810608 इस नंबर पे आप कॉल घुमा सकते हैं और अकेडमी संबंधित जानकारी ले सकते हैं। जो बैच है इसकी फर्स्ट मंथ की जो चार्ज है वो है दस हजार रुपये और हर उसके बाद में हर मंथ छह हजार रुपये फीस है लाडलो। रहना खाना सब कुछ उसी के अंदर है। अगर आप करना चाहते हैं आर्मी या ssc gd की तैयारी तो हमारी अकेडमी आ सकते हैं लाडलो। अब मैं आपको बताता हूं कि इनके साथ में धोखा क्या बता लाडलो। इनके नंबर कम आने के कारण इन्होंने क्या किया कि फिजिकल की तैयारी नहीं की। तो ये मैं बताऊं लगभग इन 50% ऐसे छात्र थे जिनके कम नंबर थे, normalization के इनके नंबर बहुत प्लस हो गए। क्यों? क्योंकि इनका पेपर बहुत हार्ड था। इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं आपको नहीं पता आपका पेपर इजी है या हार्ड, ये सिर्फ ssc gd को पता चलेगा कब, जब सभी शिफ्टों के एग्जाम हो जाएंगे उनकी नंबरिंग के हिसाब पर, ठीक है। तो उनका पेपर बहुत हार्ड था। और आपको बताऊं normalization के बाद का अगर आपको आंकड़ा देखना है तो अभी भी एसएससी सीजीएल का एक रिजल्ट आया था जिसमें normalization हुआ था। आप स्कोर देख के हक्के बक्के रह जाओगे कि जिन विद्यार्थियों के 143 नंबर थे उनके 170, 145 वालों के एक सौ पैंसठ, इतना इतना स्कोर भी प्लस हुआ है और होता है। तो इसीलिए ऐसा नहीं हो कि आपके कम नंबर आए और आप फिजिकल की तैयारी नहीं की हो। मैं आपको बता दूं, फिजिकल के लिए ज्यादा समय नहीं मिलेगा ssc gd में। इस बार आपको मैक्सिमम 10, 15 या 20 दिन हाईएस्ट मिलेगा जब आपके आंसर की लॉन्च होगी या normalization के साथ में आपके जब नंबर लॉन्च होंगे उसके बाद में आपको मात्र 15 से 20 दिन का समय मिल सकता है, फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे फिजिकल में पिछड़ गए थे इसी कारण। आप ऐसी कोई गलती ना करें, क्या पता आपका पेपर हार्ड हुआ हो, वो normalization में आपके नंबर प्लस होंगे। इसीलिए जिस भी बच्चे ने ssc gd का पेपर दिया, मैं बोलता हूं उसको फिजिकल की तैयारी जरूर करनी चाहिए। अगर उसका एक नॉर्मल स्कोर भी है तो, अगर काफी लो है तो उसको एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, लेकिन अगर आपका नॉर्मल या संतोषजनक भी अगर स्कोर है तो आपको फिजिकल की तैयारी 100% करनी चाहिए, क्योंकि क्या पता आपकी शिफ्ट बहुत हार्ड रही हो। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।